हेलो एभीवन आज मैं बनाऊंगी मैंगोशिक मैंगोशिक बनानी के लिए मैंने एक पका हुआ आम लेया है आमको साफाने से धूलेंगे टौपको काटके निकाल देंगे और आमको पीलेर हेर चाकू की हेल्प से छील लेंगे छीले हुए आमको बारिक टुकड़ों में काट लेंगे आमकी गुठली को फैक देंगे ब्लेंडिंग जाल लेंगे इसमें कटा हुआ आम डाल देंगे चीनी डालेंगे मैं दो गिलास मैगो शेक बनाने के लिए तीन टेबल स्पून चीनी का इस्तमाल कर रही हूँ आप चीनी स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं अब इसमें डालेंगे एक गिलास ठंडा दूद दूद को मैंने फ्रिज में ठंडा कर लिया है आप शेक बनाने के लिए आइस क्यूब का इस्तमाल भी कर सकते हैं जार का ठकन बंद करेंगे आम को अच्छे से ब्लेंड कर लिए आम अच्छे से ब्लेंड हो गया है बारेक शेक को एक बार और ब्लैंड कर लेंगे मेंगो शेक बन गया है मेंगो शेक को मैं कटे हुए आम से गारिश कर रही हूँ अगर आपको मेंगो शेक की यह रैसिपी पसंद आई है वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए